Hello my all lovely students and my all friends, welcome you all in a computer session. ठीक है चिल्ड्रन, हम ये जो कंप्यूटर का सेशन है ये है क्लास फोर का कंप्यूटर का लेक्चर चैप्टर टू का। ठीक है, इसके पहले एक वीडियो ऑलरेडी अपलोडेड है वर्किंग विथ विंडोज़ सेवन, ये आपके चैप्टर का नाम है। ठीक है, तो जो एक वीडियो और अपलोड है उसे आप लोग पहले देख लीजिएगा, फिर इससे कनेक्ट आप कर पाएंगे, क्योंकि छोटी-छोटी वीडियोस अपलोड करती हूँ फ्रेंड्स, जिसे आप लोग को समझ में आए। एक साथ पूरा चैप्टर अगर अपलोड कर दूंगी तो आप लोग को टाइम भी ज़्यादा होगा और आप लोग को समझ में भी नहीं आएगा। ठीक है, इसलिए मैं छोटे-छोटे पार्ट में डिवाइड कर दिया है मैंने चैप्टर को। ठीक है, तो इसलिए प्रीवियस जो वीडियो है उसे देखना बहुत ज़रूरी है। तो आपका चैप्टर टू है वर्किंग विद विंडोज़ सेवन। ठीक है, विंडोज़ सेवन पे वर्क कैसे करना है, कैसे क्या होता है, ठीक है, ये सारी चीज़ें हम पढ़ेंगे। इसके पहले हमने क्या-क्या पढ़ा है उसे एक बार रिवाइज कर लेते हैं। इसके पहले हमने विंडोज़ सेवन के बारे में पढ़ा था। ये क्या है, एक ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस है। ठीक है, ऑपरेटिंग सिस्टम है ये। Feature of Windows seven, Windows seven के फीचर्स क्या-क्या है वो हमने देखा था। ठीक है, प्रीवियस लेक्चर में आप लोग विजिट कर लीजिएगा, ये डिटेल में पढ़ाया है मैंने। ठीक है, आज हम पढ़ेंगे Introduction to the desktop. ठीक है, सबसे पहले इन शॉर्ट आप लोग ये पिक्चर देख लीजिए, डेस्कटॉप क्या होता है। ये जो आपकी स्क्रीन होती है ना कंप्यूटर की, जो मॉनिटर की दिखता है, जो स्क्रीन होती है कंप्यूटर की, यही क्या है आपका डेस्कटॉप है। ठीक है, इसे हम वी डी यू भी कहते हैं। इसे हम क्या कहते हैं, वी डी यू, यानी विजुअल डिस्प्ले यूनिट भी कहते हैं। ठीक है, आइए जानते हैं डेस्कटॉप के बारे में डिटेल में। What you switch on a computer, the Windows operating system gets loaded into the computer memory automatically. जब आप स्विच ऑन करते हैं कंप्यूटर का, ठीक है, तो जो विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम है वो ऑटोमेटिक लोड होने लगता है मेमोरी से, और मेमोरी से डेटा ऑटोमेटिकली कंप्यूटर में क्या होता है, लोड होने लगता है जब हम कंप्यूटर ऑन करते हैं। ठीक है, understand. This process is called booting, और इस प्रोसेस को हम कहते हैं बूटिंग। किस प्रोसेस को? जो डेटा ऑटोमेटिक लोड होने लगता है। तो ये जो प्रोसेस है डेटा लोड होने का ऑटोमेटिकली, इस प्रोसेस को हम कहते हैं बूटिंग। ठीक है, after you allow the system to boot, what do you see? जब आप आफ्टर you allow, allow करने के बाद, यानी जब सिस्टम को बूट होना आप अलाउ कर देते हैं, उसके बाद आप क्या देखते हैं? The first screen that you see after Windows has loaded is called the desktop. जो पहले स्क्रीन आप देखते हैं विंडोज लोड होने के बाद, जो पहले स्क्रीन आपको दिखती है उसे ही हम कहते हैं डेस्कटॉप। यानी जब आप कंप्यूटर ऑन करते हैं, विंडोज ऑटोमेटिकली मेमोरी से क्या होता है, क्या होता है, लोड होने लगता है, ठीक है। सारा डेटा ऑटोमेटिकली कैच कर लेता है, प्रोसेस हो जाता है। तो जो ये स्क्रीन दिखती है, जब हम कंप्यूटर ऑन करते हैं तो ये स्क्रीन दिखती है ना, इतने सारे Icons दिखते हैं, ये पूरा स्क्रीन ऐसे ही दिखता है, ठीक है, आप लोगों ने देखा होगा। इसे ही हम कहते हैं डेस्कटॉप। यहाँ पे देखिए लिखा भी है डेस्कटॉप स्क्रीन, यानी ये जो पूरी स्क्रीन है इसे ही हम कहते हैं डेस्कटॉप स्क्रीन, ठीक है। और ये जो छोटे-छोटे जो पिक्चर्स बने होते हैं इस पे, इसे हम कहते हैं आइकन। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ, इसे हम कहते हैं Icons, ठीक है। और इधर क्या है, डेस्कटॉप, ये जो ब्लू कलर का आपको दिख रहा है जो कलर है ना, ये, ये क्या है, डेस्कटॉप बैकग्राउंड है। और इस पे वॉल हो गया, वॉच हो गया, एंड ये कैलेंडर हो गया, और ये जो पिक्चर है ये सब क्या है, गैजेट्स हैं, ठीक है। और ये है आपका टास्क बार। ये जो हॉरिजॉन्टल लाइन है ना, यहाँ से लेके यहाँ तक जो हॉरिजॉन्टल बॉक्स होता है, इसमें क्या होते हैं, छोटे-छोटे Icons होते हैं, लेफ्ट साइड भी और राइट साइड भी और लेफ्ट साइड भी, ठीक है। लेफ्ट साइड में यहाँ पे जो आइकन है इसे हम कहते हैं स्टार्ट बटन। यहाँ पे क्या है, क्रोम ब्राउजर है, ठीक है। यानी जो फ्रिक्वेंटली यूज्ड होते हैं आपके ऐप, वो यहाँ शो करते हैं, कहाँ, टास्क बार में, ठीक है। यानी ये जो हॉरिजॉन्टल बॉक्स है यहाँ से लेके यहाँ तक स्क्रीन पे नीचे होता है, वही होता है टास्क बार, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। The desktop contains small pictures with names such as computer, recycle bin and many more. They are called icons. मैंने आप लोग को बताया ना, ये जो छोटे-छोटे Icons बने हैं, ये जो छोटी-छोटी पिक्चर्स हैं नेम के साथ ऐड होती है, ठीक है। जैसे माई कंप्यूटर हो गया, रिसाइकिल बिन हो गया, और भी बहुत सारे यहाँ पे बने हुए हैं, ठीक है, आइकन पिक्चर्स, ये जो छोटे-छोटे हैं बने हुए, इसे हम कहते हैं आइकन कंप्यूटर की लैंग्वेज है, ठीक है। इसे हम कंप्यूटर की लैंग्वेज में Icons कहते हैं, यानी ये जो छोटा-छोटा है ये सारा, इसे हम Icons कहते हैं। इस पे आप डबल क्लिक करेंगे तो ये ऐप ओपन हो जाएगा, ये विंडो ओपन हो जाएगी, ठीक है। चलिए देखते हैं आगे। All the work that we do on a computer gets stored in the form of a file. जो भी हम कंप्यूटर पे काम करते हैं वो सभी वर्क जो होता है वो एक फाइल के फॉर्म में स्टोर होता है, ठीक है, एक फाइल के फॉर्म में स्टोर होता है। A file is a collection of data, information, settings और कमांड्स। जो फाइल होती है वो कलेक्शन होता है, यानी डेटा, इंफॉर्मेशन, सेटिंग, कमांड्स, इन सब का क्या होता है, एक कलेक्शन होता है, एक समूह होता है, ठीक है। Files are many kinds. File कई तरीके की हो सकती हैं। डेटा फाइल भी हो, डेटा फाइल जैसे sounds file, movie file, document files etcetera, यानी फाइल का टाइप कई हो सकता है, ठीक है।
Program file and so on. Each file can be given a unique name. और हर फाइल का एक यूनिक नेम होता है, यानी हर फाइल का एक अलग नाम होता है, क्योंकि अगर एक ही नेम से दो दो फाइल आप स्टोर करोगे कंप्यूटर में, सेव करोगे, तो आपको भी दिक्कत होगी पहचानने में, ठीक है। तो फाइल के नेम में कुछ ना कुछ चेंज होता है, ठीक है। एक वर्ड ही चेंज होगा, एक ही जगह बी कर दीजिए, बट चेंज आपको करना होगा तभी फाइल आपका सेव होगा, वरना जब आप एक ही नेम से दो फाइल सेव करेंगे तो वहाँ पे दिखा देगा ऑलरेडी एक फाइल एग्जिस्ट करती है, उसके आप उसको रिप्लेस कर सकते हैं, और अगर आपको अलग से सेव करना है तो आपको इस फाइल नेम में थोड़ा चेंज करना पड़ता है, ठीक है। ये आपको प्रैक्टिकल में समझ में आ जाएगा। चलिए आगे देखते हैं। File may be store together in a folder. File जो कई सारी फाइलें एक साथ एक बॉक्स एक फोल्डर में सेव हो जाती हैं, स्टोर हो जाती है, उसे हम कहते हैं फोल्डर। यानी एक अलग से, जैसे आप लोगों ने माई स्कूल एक फोल्डर बना दिया, ठीक है, उसमें आप कई सारे फाइल स्टोर कर दी, अपने स्कूल की पिक्चर की एक फ़ाइल आपने अपलोड कर दी, अपने स्कूल के प्रोग्राम की एक फ़ाइल आपने उसी फोल्डर में सेव कर दी। यानी जब आप एक फोल्डर आपने माई स्कूल फोल्डर ओपन किया तो उसमें आपको आपके स्कूल के पिक्चर्स का फाइल भी मिल जाएगा, आपके स्कूल के प्रोग्राम्स की भी फाइल मिल जाएगी, ठीक है। यानी कई सारी फाइलें जिसमें ऐड होती हैं, जिसमें स्टोर होती हैं, उसे हम कहते हैं फोल्डर, ठीक है। A folder is a location for organizing and storing files. Folder क्या है? एक लोकेशन है जिसमें आप फाइल को ऑर्गेनाइज कर सकते हो, स्टोर कर सकते हो, ठीक है। Each folder can be assigned a unique name, और हर प्रत्येक फोल्डर का एक यूनिक नेम होता है, ठीक है। A folder may contain programs, files and also other folders. आपका एक जो फोल्डर होता है उसमें आप कई सारी चीज़ें रख सकते हैं, कोई प्रोग्राम रख सकते हैं, कोई फाइल रख सकते हैं, या कोई दूसरे कोई अन्य फोल्डर भी एक फोल्डर में रखा जा सकता है, यानी अलग एक दूसरा फोल्डर भी एक फोल्डर में, यानी फोल्डर भी फोल्डर में रखा जा सकता है, आप रख सकते हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं आगे। Desktop icon represent different programs, files और फोल्डर्स। जो डेस्कटॉप आइकन होता है वो रिप्रेजेंट करता है अलग अलग टाइप के प्रोग्राम्स, files और फोल्डर्स को। डेस्कटॉप पे आइकन बने होते हैं ना, उस पर कई सारी फाइलें, कई सारे फोल्डर प्रोग्राम के, वो जो छोटे छोटे Icons है वो क्या है, प्रोग्राम्स है, files है और कुछ फोल्डर्स हैं, ऐप्स हैं, यही तो है डेस्कटॉप आइकन, ठीक है। These can be opened by double clicking the particular icon. मैंने आप लोग से बताया कि ये जो आप लोग को आइकन दिख रहा है, किसी भी एक आइकन पे आप, सॉरी, किसी भी एक आइकन पे आप डबल क्लिक करेंगे माउस से, ठीक है, या टच स्क्रीन है तो टच करेंगे दो बार, डबल क्लिक करेंगे तो आपका वो फोल्डर ओपन हो जाएगा। अगर आपका ये व्हाट्सएप का फोल्डर है उस पर दो बार क्लिक करेंगे आपका व्हाट्सएप ओपन हो जाएगा, ठीक है बच्चों।
आई थिंक आप लोगों को डेस्कटॉप अच्छे से समझ में आ गया होगा कि डेस्कटॉप होता क्या है, ठीक है। और इस पे जो Icons होते हैं उसका क्या मतलब है, फाइल और फोल्डर क्या होता है उसका क्या मतलब है, ये सब आप लोग को समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग देखेंगे कि कंप्यूटर पे जो Icons है वो क्या है, उसके बारे में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे, ठीक है बच्चों। तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा आप लोग, क्योंकि नेक्स्ट लेक्चर अपलोड होगा तो आपको सबसे पहले वीडियोस मिल जाएगी, वरना आप मिस कर दोगे। और चैप्टर वन बाय वन कंप्लीट होगा, आप लोग टेंशन मत लीजिए कि चैप्टर कंप्लीट नहीं होगा एंड ऑल, ठीक है। आप लोग बस रेगुलरली चैनल को विजिट करते रहिए, अपना वीडियोस अपने फोल्डर में अपने जाके आप देख सकते हैं, ठीक है। और हाँ, अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है कहीं तो आप पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स में, ठीक है my dear children. Be happy, stay healthy, bye bye, have a good day.